सब्सक्राइब करिए Dhanu Ki Duniya यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकॉन दबा लें ताकि आगे आने वाले वीडियो के अपडेट सबसे पहले आपको मिलते रहें।
जय श्री राधे मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanu Ki Duniya में। बात करेंगे इस वीडियो में दोस्तों धनु राशि वाले जातकों का 13 सितंबर, 14 सितंबर और 15 सितंबर, ये तीन दिन कैसे रहेंगे। मंगल, गुरु, बृहस्पति सभी ने अपना अपना राशि परिवर्तन किया है। बृहस्पति का परिवर्तन होने वाला है, कैसा रहेगा और ये तीन दिन क्या ग्रह नक्षत्र योग बना रहे हैं धनु राशि वाले जातकों के लिए, इस वीडियो में जानेंगे हम लोग यही। चलिए दोस्तों जानते हैं तीन दिनों के दैनिक राशिफल के बारे में आपके। उससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे अगर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आपकी आजीविका कैसी रहेगी इन तीन दिनों में। दोस्तों कार्य क्षेत्र में अचानक बड़े ऑर्डर आपको मिल सकते हैं, यानी कि अगर आप बिजनेसमैन हैं, बिजनेस करते हैं तो अच्छे खासे ऑर्डर आपको मिल सकते हैं, जिससे आपको कमाई भी अच्छी होगी, अच्छी बढ़ोतरी होगी, कारोबार में अच्छा करेंगे आप इन तीन दिनों में, अच्छे फल लेकर आएगी ये तीन दिन आपके लिए। लोगों से मिलने जुलने और बातचीत से काम बनाने का प्रयास करिए, प्यार से कोई काम बनवा लीजिए तो अच्छा है। और अगर प्यार से किसी से बोलने से आपका अगर काम बन जाता है तो इसमें क्या बुराई है, फ़ायदा आपका ही है। इसीलिए वाक्य पटुता का यूज करिए, प्रयोग करिए, अपने शब्दों में मिठास लाइए और किसी को अपने बातों में ऐसा करिए कि सामने वाला आपसे इम्प्रेस हो, आपकी बातों को समझे, ताकि आपका काम उससे बने। और तीन दिनों में आप ऐसा करेंगे भी। इन तीन दिनों में धन उधार मत दीजिए किसी को। अगर कोई आपसे उधार मांगने आता है तो उसको बाद के लिए टाल दीजिए, क्योंकि ये तीन दिन आपको अपने पैसे अपने पास रखने चाहिए, क्योंकि ये आपके लिए अभी तीन दिन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही खास है। इसलिए पैसे किसी को मत दीजिए, उधार ना ही दीजिए इन तीन दिनों में, तो बेहतर है। अगर कोई आप नया व्यवसाय करने की योजना बना रहे थे तो इन तीन दिनों में उस पर चिंतन कर सकते हैं, विचार कर सकते हैं अच्छे से कि कैसे कैसे काम करना है, क्या शुरुआत करना है, कब से शुरू करना है, और सफलता भी आपको मिलने वाली है। अगर कहीं निवेश कर रहे हैं, बड़ा निवेश कर रहे हैं, तो निसंकोच करिए, आपको उसमें लाभ मिलने के योग दिख रहे हैं, लाभदायक सिद्ध होगा ये निवेश आपके लिए। बात पारिवारिक जीवन की करते हैं दोस्तों। ऑफिस में पहले की तरह माहौल ना होगा इन तीन दिनों में, जो जैसा कि पहले हुआ करता था, इसलिए आपके मन में थोड़ा मुश्किल हो सकती है। दोस्तों माहौल को जिंदा दिली बनाने के लिए आप हर प्रयास करेंगे, खुश बनाने के लिए हर कोशिश करते हुए नजर आएंगे इन तीन दिनों में।
जिसमें आपके जो पार्टनर हैं, आपके जो सहयोगी हैं, आपकी मदद भी करेंगे, आपका सपोर्ट भी करेंगे। दोस्तों, पारिवारिक सदस्यों के साथ किसी ज़रूरी मुद्दे पर इन तीन दिनों में आप चर्चा कर सकते हैं, विषय पे बात कर सकते हैं किसी ज़रूरी इंपॉर्टेंट मुद्दे पर। बात आर्थिक स्थिति की करें, ये तीन दिन आपकी आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी? दोस्तों, आर्थिक स्थिति के दृष्टिकोण से दिन ये तीन दिन आपके लिए सामान्य रहेगा। आपको सलाह दी जाती है कि खर्चों में जो है वो नियंत्रण रखिए, फिजूल खर्च मत करिए। कार्य क्षेत्र पर आज इन तीन दिनों में आपको जो मिलेगा वह सिर्फ आपकी मेहनत का नतीजा होगा। जिस हिसाब से आप मेहनत करिएगा परिणाम आपको उसी हिसाब से मिलेगा। व्यवसाय में समय पर लिए गए निर्णय जो होंगे आपके लिए फ़ायदेमंद रहेंगे, अच्छे रहेंगे, लाभदायक सिद्ध हो सकते हैं। इसलिए व्यापार में अगर निर्णय लेना पड़े, कुछ ज़रूरी निर्णय लेना पड़े तो चिंतित मत होइए, निर्णय लीजिए, वो आपके हित में आएंगे, आपके लिए फ़ायदा लेकर आएंगे। बात स्वास्थ्य की करते हैं। दोस्तों, आपको जो खान पान है उसको ध्यान देना है, खान पान पे बहुत ही विशेष ध्यान देना है। बाहर की चीज़ें नहीं खानी है, ज़्यादा तेल वाली चीज़ें नहीं खानी है, पेट का समस्या हो सकता है, पेट की समस्या से आप परेशान रह सकते हैं। इन तीन दिनों में आपको घुटने का दर्द परेशान कर सकता है। अगर हो सके तो तेल से मालिश करवाएं, आपको आराम अवश्य मिलेगा। किसी ज़रूरी काम को लेके इन तीन दिनों में भाग दौड़ करना पड़ सकता है आपको। सुझाव है आपके लिए, उपाय है लाभ प्राप्ति के लिए ओम ब्रांग ब्रींग ब्रह शह बुद्धाय नमः मंत्र का जाप करिए। इसमें आपको लाभ मिलेगा, इस मंत्र से मनोकामनाएं पूरी होंगी। तो दोस्तों, हम लोगों ने जाना ये तीन दिन आपके जीवन के कैसे रहेंगे, तीन दिनों के दैनिक राशिफल के बारे में, 13 सितंबर, 14 सितंबर और 15 सितंबर। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दें। हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन में जय भोलेनाथ, जय शनिदेव जरूर लिखिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, आसपास सफाई रखिए, घर वालों का ख्याल रखिए। जय श्री राधे। दिन मंगलमय बीते आपका, शुभ बीते, अच्छा बीते ये तीन दिन, यही कामना करते हैं। जय श्री राधे।